नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जिस वीडियो पर मैं रिएक्ट करने जा रहा हूं और जो वीडियो मैं आप लोगों के साथ देखने वाला हूं वो है पाकिस्तानी चैनल डेली स्वैग का, और इसका टाइटल है India mini Japan of India, sorry Noida mini Japan of India, Dubai in Noida. अच्छा, तो मतलब नोएडा के बारे में ये नोएडा का वीडियो दिखाएंगे लोगों को और उसके बारे में ये पूछेंगे कि ये कहाँ का शहर है, क्या है, जैसा भी है पता नहीं क्या है। तो चलिए देखते हैं भाई क्या कहते हैं पाकिस्तान के लोग नोएडा को देखकर। इसी नोएडा में मैं भी रहता हूँ।
डेली स्वैग। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तानी लोगों से पूछने वाले हैं, मैं रिएक्शन लेने वाला हूं उनका, उनको मैं एक वीडियो दिखाऊंगा इंडिया की। ये नहीं बताऊंगा कि ये कौन सी सिटी है, ये होगी noida city. तो नोएडा के बारे में रिएक्शन लेंगे कि ये पाकिस्तान की कौन सी सिटी के साथ इसका कंपैरिजन करना चाहेगी पाकिस्तानी अवाम। तो आओ इस बारे में लोगों का रिएक्शन जानते हैं। तो ना मैं आपको एक कंट्री दिखाने लगा हूँ, एक वो आउट ऑफ कंट्री है, हमारी नेबर कंट्री भी हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान नहीं है। वो सिटी आपको मैं वीडियो में दिखाऊंगा, आपने देख के बताना है कि ये कौन सी सिटी है, कौन सी कंट्री है। कर लेंगे कंपैरिजन भी करना कि डेवलपमेंट किसकी ज़्यादा है, उधर की ज़्यादा या इधर की ज़्यादा, और पाकिस्तान की सिटी कौन सी सिटी के साथ मिलती जुलती है, ये भी बताना, ठीक।
रीजन बता दें कोई।
India.
अच्छा सिटी का नाम बताना है। मुंबई।
सिटी मुंबई नहीं है।
मुंबई। दिल्ली।
दिल्ली।
निर्गुणधर।
केरला।
केरला नहीं है ऐसा।
केरला में।
वो ये इधर India में किधर आ गया?
इधर कोई पॉज करके देख ले शायद।
तो अगर कंपैरिजन करते हो ओवरऑल ओवरऑल कंपैरिजन करते हो इंडिया पाकिस्तान का, तो क्या लगता है कि कौन सी कंट्री आगे जा रही है?
किस चीज़ में?
किसी भी सेक्टर में उठा लो, आईटी सेक्टर उठा लो या डेवलपमेंट के सेक्टर उठा लो या कोई भी कंस्ट्रक्शन को उठा लो।
बीइंग अ पाकिस्तानी अगर मैं ये बात करूँ तो अनफॉर्चुनेटली इंडिया आ गया। मुझे इस चीज़
हम्म तो हम क्यों नहीं जा पा रहे आगे, क्या वजह? हम एजुकेशन की कमी है या हमारे में कोई मसला है? क्या मसला हो सकता है वो?
मैं आपको सच बात बताऊं, जैसे ही आपने कहा ना हम क्यों नहीं जा पा रहे आगे, मुझे लिटरली गूज़ बम्प्स आ गए हैं कि मुझे इतनी फ़िक्र होती है इन चीज़ों की और इतना मैं इस चीज़ को फ़ील करता हूँ कि यार हमारा मुल्क तरक्की क्यों नहीं कर रहा, इसे तरक्की करनी चाहिए क्योंकि हमारे पास टैलेंट की कोई कमी नहीं है किसी भी सेक्टर में, इवन आईटी सेक्टर में देख लें या किसी भी सेक्टर में देख लें, हमारे पास कोई कमी नहीं है।
क्यों नहीं जा
लेकिन हम मार कहाँ से खाते हैं? हम असल में मुर्गी खाने की करते हैं, हम अंडा खाने की नहीं सोचते। अगर हमें कोई सोना सोने का अंडा देने वाली मुर्गी नज़र आती है, हम कहते हैं बस फटाफट मुर्गी खा लो, लेकिन ये कि लॉन्ग टर्म का नहीं सोचते, हम अंडा खाने का नहीं सोचते।
एग्जैक्टली
उस चक्कर में जो है हम एक दूसरे को लताड़ के हर दौड़ में आगे चलते हैं इंडिविजुअली। हमारे पास
हम सोचते कि हम खुद आगे निकल जाए और पिछला रह जाए पीछे।
एग्जैक्टली, मैं इसी बात पे आ रहा था कि हम लोग इंडिविजुअली ना पर्सनल हो जाते हैं एक दूसरे के साथ। हम कहते हैं कि यार ये मुझसे आगे क्यों? इवन आप किसी एक कंपनी में भी आप जॉब कर रहे हो ना, तो आप उस कंपनी का नहीं सोचते हो, आप जो है ना आपस में अपने कोलीग्स के साथ अपने आप को कंपेयर करते हो और उस कंपैरिजन की दौड़ में फिर आप जो है ना अपनी एक्चुअल अचीवमेंट आप छोड़ देते हो और आप जो है ना डी ट्रैक हो जाते हो। तो मैं समझता हूँ कि इसके लिए सबसे पहले तो इत्तेहाद बहुत ज़रूरी है और फिर सबको एक हो के मुल्क का जिस दिन हम सोचेंगे उस दिन हम भी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह पूरी दुनिया में उठेंगे और तरक्की करेंगे।
हम्म बहुत ज़बरदस्त मैसेज दिया आपने। कोई इंडिया पाकिस्तान को इकट्ठा मैसेज देना चाहोगे, कोई पीस मैसेज हो?
इंडिया पाकिस्तान के लिए पीस का सबसे बड़ा मैसेज ये है कि यार हमारी ज़बानें एक हैं, हमारा रहना सहना एक है, हमारा उठना बैठना एक है, हमारे कल्चर्स 98% एक है। तो मैं समझता हूँ कि इन्हीं की बेस पे एक दूसरे को अपना समझ लिया करें और कम अज़ कम मज़हब के तास्सुब से निकलें। और अगर आप हिंदू हैं तो आप ज़रूर अपनी इबादत करें, हम मुसलमान हैं, हमें भी पूरा हक है, हम भी अपनी इबादत करते हैं। और मेरा मानना है कि मेजॉरिटी जो इंडियंस का जो यहाँ पे अकलियत रहती है अल्हम्दुलिल्लाह वो सुकून में, कोई एक आधा केस रेयर केस होता है, अब हर बंदा एक जैसा भी नहीं होता। तो अगर वहाँ कोई ऐसा मैसेज हमारे एंड से आपको आता तो मैं उसके लिए बीइंग अ पाकिस्तानी आपसे हाथ जोड़ के एक्सक्यूज़ करता हूँ। अगर ऐसा कुछ होता है पाकिस्तान में किसी इंडियन की दिल आज़ारी होती है तो मैं आपसे एक्सक्यूज़ करता हूँ। मेरे एक्सक्यूज़ पे आप लोग मोहब्बत बढ़ा लें, प्यार बढ़ा लें और अमन बढ़ा लें। बाकी हमारे एंड से तो अल्हम्दुलिल्लाह प्यार ही है आपके लिए।
बहुत ज़बरदस्त मैसेज दिया, thank you so much and nice to talk with you sir, thank you.
Thank you, thank you.
तो अब कंपैरिजन करना चाहोगे किस सिटी के साथ करोगे?
कराची के साथ कर देंगे कराची के साथ।
कराची।
कराची के साथ। माशाल्लाह यार, हमारा मुल्क भी आगे बढ़ रहा है।
हाँ आगे बढ़ रहा क्यों नहीं बढ़ रहा?
कहाँ तक बढ़ रहा है?
बताएं।
आपका मुल्क आगे बढ़ रहा है, हमारा मुल्क आगे बढ़ रहा है। <laughs>
साथ साथ।
<laughs> ज़बरदस्त है यार। तो कोई पैगाम देना चाहिए, कोई मैसेज देना चाहिए इंडिया पाकिस्तान को?
पहले भाई पैगाम देंगे।
पाकिस्तान जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद।
पाकिस्तान जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद।
बहुत अच्छा लगा बात करके, thank you so much and with you. क्या सब सो कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर <laughs>
तो भाइयों वीडियो हो गया है ख़त्म। और देखिए, पहली बात, हम लोगों की ज़बानें एक नहीं है। दूसरी बात, हम लोग का कल्चर, वो जो भाई साहब कह रहे थे 98% एक जैसा है, बिल्कुल नहीं है। तीसरी बात कि हम दोनों मुल्कों में दोस्ती नहीं हो सकती, आप चाहे कितनी भी बात कर लें, क्योंकि आप किस बिना पे अलग हुए हमारे से? सबसे पहले इस बात का जवाब दीजिए, आप किस बिना पे अलग हुए हमारे से? अलग इस बिना पर हुए कि हम हिंदुओं के साथ नहीं रह सकते, हमें मुसलमानों के लिए एक अलग मुल्क चाहिए। तो जब बंटवारा हुआ तो आपको एक अलग मुल्क दे दिया गया। अब वो अलग बात है कि जिन मुसलमानों को हिंदुस्तान से प्यार था वो हिंदुस्तान में रहे, हिंदुस्तान में आज भी हैं और वो हिंदुस्तान के लिए काम करते हैं, हिंदुस्तान के डेवलपमेंट के लिए काम करते हैं, यहाँ के डेवलपमेंट में उनका भी हिस्सा है। पाकिस्तान में क्या हुआ? पाकिस्तान में आधे टाइम मार्शल लॉ लगा रहा, डेमोक्रेसी यानी कि जमहूरियत का मजाक उड़ाया जाता रहा। बाद में सेना ने देखा कि यार बड़ी क्रिटिसिज्म हो रही है, दुनिया भर में बड़ी क्रिटिसिज्म हो रही है, तो चलो एक नया खेल खेलते हैं, कठपुतली सरकार बनी हुई है, चल रही है कठपुतली सरकार, बिना सेना के तो हिलती नहीं है सरकार। खैर, रही बात नोएडा की, तो चूंकि मैं नोएडा में रहता हूं पिछले <laughs> 22-23 सालों से, और जो एक मोहतरमा कह रही थी कि ये सिर्फ अच्छा अच्छा इलाका दिखाया है, तो मैडम बीइंग अ नोएडा वासी मैं आपको बता दूं कि Noida, Greater Noida, Delhi NCR, ये सब एक जैसे ही हैं डेवलप्ड। यहां पे हजारों कंपनियां काम करती हैं, हजारों लाखों ऑफिसेज हैं। नोएडा बहुत बड़ा हब है इंडस्ट्रीज का भी, कंपनीज का भी। यहां पे आपको एक से एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स मिलेंगे, एक से एक बड़ी कंपनियों के दफ्तर मिलेंगे। और मुझे लगता है कि जितना नोएडा की जीडीपी होगी ना, अब उतना मुझे लगता है कि वो पाकिस्तान के बराबर ही होगी या पाकिस्तान से ज्यादा होगी। नोएडा के, सिर्फ नोएडा की जीडीपी, आप दिल्ली उल्ली छोड़ दीजिए, नोएडा की जीडीपी बता रहा हूं। और यहां पे सड़कें एकदम चकाचक है। अच्छा, मेरी सोसाइटी, अब देखिए हम कितने हाईटेक हो चुके हैं, मतलब ये काफी टाइम से है। मेरे फोन पे ये सारी चीजें कंट्रोल है कि मेरे घर में बिजली कब कितनी जल रही है, कितनी आ रही है, हमारी सोसाइटी का मेंटेनेंस, सब कुछ ऐप के थ्रू होता है। कोई भी चीज कैश नहीं होता, कोई भी चीज ऐसे नहीं होता कि जैसे कैश दूंगा घोटाला हो जाए, पर्ची गलत काट दी, ये काट दी, वो काट दी, कुछ भी नहीं होता। दूसरी चीज, सिक्योरिटी सारी ऐप के जरिए हम देख सकते हैं क्या है नहीं है।
अगर कोई मुझसे मिलने आता है, कोई कैब वाला आए, कोई गेस्ट आए, तो उसको बस मैं अपने एक जो हमारी सोसाइटी का ऐप है उससे एक कोड भेजना होता है, वो कोड गेट पे दिखाता है और जैसे ही वो कोड दिखाता है सारी एंट्री आ जाती है। फिर वहां से देखिए सिक्योरिटी कितने लेयर की है। पहले वहां से मेरे पास जैसे ही वो बंदा आएगा, जैसे ही वो कोड डलेगा, मेरे फोन पे मैसेज आएगा कि भाई साहब फलां कुमार आ गए हैं आपसे मिलने। उसका फौरन मेन गेट से मेरे पास इंटरकॉम पे फोन आएगा कि साहब ये आपसे मिलने आए, क्या करना है। ठीक है जी, मैंने बोला कि भेज दीजिए। अब वहां से ये इंफॉर्मेशन, मेरे गार्ड के पास एक मॉनिटर लगा हुआ है, तो उस मॉनिटर पे विद फोटो, जो भाई साहब आए मुझसे मिलने, विद फोटो वहां पे इंफॉर्मेशन आ जाएगी कि फलां आदमी आ रहे हैं, ये फलां फ्लैट में जाने वाले हैं और फलां जी से मिलने वाले हैं। वो फिर मुझे फोन करेगा, मेरे टावर का जो गार्ड है, कि सर ये आए हैं, क्या करूं, भेज दूं? मैं बोलूंगा भेज दूं। तब वो यहां पे आते हैं। तो हर चीज देखिए कितनी ईजी है हमारे यहाँ। बिजली का बिल पे करना है, सब कुछ ऐप पे है, सब कुछ रिचार्ज कर लो। प्रीपेड मीटर्स है हमारे यहाँ। हमारे यहाँ बिजली का बिल ऐसे नहीं आता, प्रीपेड मीटर्स हैं। आप प्रीपेड करा लो, रिचार्ज करा लो, बिजली चलती रहती है, कोई इशू नहीं है। गैस जो है वो हमारे घर में पाइपलाइन आई हुई है। तो मुझे इस घर में, ये जो मेरा घर है, यहाँ पे रहते हुए मुझे सिक्स टू सेवन ईयर्स हो गए। तब से मैं पाइपलाइन से, इसके पहले भी जहाँ पे मैं था वहाँ भी पाइपलाइन से ही गैस यूज़ कर रहा था। तो पिछले दस बारह तेरह पंद्रह साल से यहाँ पे गैस पाइपलाइन है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमें कभी इस बात की फिक्र नहीं होती कि यार गैस नहीं है और ये नहीं है और वो नहीं। और वो बहुत सस्ती पड़ती है गैस, मतलब सिलेंडर वाली गैस महंगी पड़ती है, ये वाली गैस बहुत सस्ती पड़ती है, पीएनजी कहते हैं इसे। तो ये सारी सुविधाएं हैं। अब हमारी जो सोसाइटी है इसमें आपको वर्ल्ड क्लास के जिम है, वर्ल्ड क्लास का स्विमिंग पूल है, बच्चों के खेलने के लिए पोडियम का एरिया पूरा अलग से बना हुआ है। आप सोचिए, और ये सब हमारा है। सेफ्टी भरपूर है। तो हम हमें सारी चीजें, हमें कहीं जाने की जरूरत नहीं है। फोन करो, चीज घर पे हाजिर, सब्जी हो, दवाई हो, सब कुछ भी, एनीथिंग। ऐप है दवाई वाले का, ऐप पे जाओ, डालो, अगले एक घंटे में दवाई घर पे, सब्जियां घर पे, राशन घर पे, और रेट बिल्कुल परफेक्ट, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो आप सोचो कितनी सहूलियत है यहाँ पे हमें। और नोएडा वाकई एक वर्ल्ड क्लास सिटी है। और मैं आपको बता दूं कि मेट्रो की लाइन भी पास हो गई, मेरे घर से बस 50 मीटर दूर या 100 मीटर मान लीजिए दूर मेट्रो आ रही है। अगले तीन से चार साल में आ जाएगी मेट्रो, लाइन पास हो गई है, काम सर्वे हो चुका है, काम शुरू होने वाला। तो कनेक्टिविटी देखिए कितनी जबरदस्त है हमारे यहाँ से। मैं यहाँ से, मतलब जो नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है यहाँ पे अभी फिलहाल वो करीब दस, दस नहीं आठ किलोमीटर दूर है, एट किलोमीटर होगा। अब जो है वो पास में आ जाएगा। तो वहां से मैं पूरी दिल्ली, गुड़गांव, हरियाणा, हर जगह मेट्रो से जा सकता हूँ। मेट्रो की लाइन इतनी जबरदस्त है, मुझे गाड़ी ले जाने की जरूरत नहीं पड़ती। मेट्रो पकड़ो, मेट्रो से घूमते रहो जहां मन करे वहां। तो सोचिए कितनी सहूलियत है यहाँ पे। इंटरनेट सस्ता, मतलब हम तो डेटा के बारे में सोचते भी नहीं है यार। सैकड़ों जीबी डेटा ट्रांसफर हो जाता है <laughs> अगले महीने के लिए, इतना यूज करने के बावजूद। और नोएडा जैसी हजारों सिटीज हैं जो इस वक्त पूरे इंडिया में हैं, और कई नई सिटीज रोज डेवलप हो रही हैं।
तो ये इसलिए है क्योंकि पॉलिसीज हमारे यहाँ बहुत अच्छी हैं, लगातार पॉलिसीज पे काम किया जा रहा है, लगातार नई पॉलिसीज लेकर आई जा रही है। विजन है हमारे यहाँ के लीडरशिप में, आपके यहाँ नहीं है। विजन होता तो पिछले 75 साल में ग्राफ अप होने के बजाय डाउन हो जाता, डाउन नहीं जा रहा होता। तो भाई आप भी डेवलप करिए, हमें भी अच्छा लगेगा, हमें कोई बुरा नहीं लगेगा। आप डेवलप करेंगे, आप कमाएंगे, गरीबी आपके यहाँ से दूर होगी। इस समय आप देखिए रहे डॉलर 160-70 रुपए पहुंचा हुआ है, India की करेंसी आप डबल आपके यहाँ हो चुकी है। महंगाई भैया आपके यहाँ तो मान लीजिए 150 रुपए किलो टमाटर मिल रहा है, हमारे यहाँ 40 रुपए किलो टमाटर मिल रहा है, 30 रुपए किलो टमाटर मिल रहा है। अब आप सोचिए, तो आपको तय करना है कि आपको किस दिशा में बढ़ना है। बाकी अगर पूरा मुल्क एक साथ मिलकर काम नहीं करेगा तो कुछ नहीं हो सकता। और इस तरह की फालतू की बातें, अफवाहें कि नहीं ये Noida नहीं है, ये तो गलत तस्वीर दिखा रहे हैं, मत आपके मानने न मानने से हमारा कुछ बिगड़ता नहीं है। हमें पता है कि सच्चाई क्या है, हमें चीजें दिख रही हैं कि क्या चीजें हो रही हैं, डेवलपमेंट हो रही है नहीं हो रही है। हमारे यहाँ एक मिनट बिजली नहीं कटती, आप ये बताइए, और ये अभी से नहीं, <laughs> पिछले कई सालों से एक मिनट के लिए बिजली नहीं कटती। आप इस बात को समझिए ना। हमारे घर में इन्वर्टर ना कुछ नहीं, कुछ नहीं हमारे घर बैकअप है, जनसेट का बैकअप है। कभी कभार लोड शेडिंग में कभी कभार कोई फॉल्ट आ गया, कोई कुछ हो गया, आधे घंटे के लिए लाइट गई तो आगे वो वंस इन अ वाइल होता है कभी। तो ये है हमारा भारत, डेवलप होता भारत। तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।